नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग एक यहाँ पे फाउंडेशन बैच स्टार्ट किए थे। जो लोग भी UPSC 2024 या UPPCS 2024 या इसके अलावा भी आपका bpsc 69 हो या bpsc 70 हो, किसी का प्रिपरेशन यदि करना चाहते हैं बिल्कुल बेसिक से, तो उसके लिए एक बैच हम लोग स्टार्ट किए थे। इसके अलावा कोई भी आप स्टेट पीसीएस यदि प्रिपरेशन करना चाहते हैं या अपना बेसिक बहुत ही ज़्यादा आप मजबूत करना चाहते हैं जिससे कोई भी आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करें, तो उसके लिए एक बैच जो है आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे जो है mains as well as pre दोनों की बात की जाती है। तो हम मेंस का तो यहाँ पे आंसर राइटिंग आपको डेली दे ही रहे हैं, आपको नंबर भी प्रोवाइड कर दिए हैं, आप उस नंबर पे क्या करेंगे, सबमिट कर देंगे अपना आंसर राइटिंग। इसके अलावा यहाँ पे आपको एमसीक्यू भी हम कराएंगे और यहाँ पे हम लोग NCERT ही नहीं पढ़ रहे हैं, NCERT के अलावा जो भी फैक्ट बन सकते हैं सारा कुछ मैं आपको बता देता हूँ। यानी इस लेक्चर के देखने के बाद आप कहीं से जाके एमसीक्यू वगैरह करेंगे तो आप मैक्सिमम एमसीक्यू जो है करने के हालात में होंगे। जब मैं एमसीक्यू इसका करा दूंगा उसके बाद आप कहीं से भी जाके कुछ भी आप जो है पढ़ सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बाकी यहाँ से आपका एक बहुत बढ़िया जो है बेस जो है बन जाएगा, जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी आपके लिए उपयोगी होगा। आप सभी को पता है कि मेंस का क्या इंपॉर्टेंस है। अगर बात करें कोई स्टेट पीसीएस का या यूपीएससी का, तो मेंस जो है काफ़ी जो है अहम रोल निभाता है। प्री तो आपको पता है केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन मेंस ही आपका मेरिट बनता है। वैसे में मेंस आंसर राइटिंग के लिए यहाँ पे प्रोग्राम भी चल रहा है, तो आप लोग जो है उसमें ऐड हो जाएंगे। तो अभी तक हम लोग जो है क्या क्या पढ़े हैं, देखिए हम लोग बात किए थे पहले क्लास में कि किस वे में हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो ऐसे में हम लोग डिसीजन लिए कि हम लोग सबसे पहले NCERT पढ़ना स्टार्ट करेंगे और इस क्रम में सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्लास 11th का जो है NCERT स्टार्ट किए हैं। और ये हम लोग देख रहे हैं old ncert, यानी Rs Sharma के द्वारा जो लिखा हुआ पुस्तक है, बिल्कुल क्रमवार और जो है तथ्य जो है बहुत सारे इसमें जो है डले हुए हैं, जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। तो ये हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे थे। तो अभी जो है आप सभी को पता है कि हाल फिलहाल अभी EPFO का एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसको लेके यहाँ पे हम एक टेस्ट टेस्ट सीरीज जो है चला रहे हैं। तो आप वहाँ जाके ऐड हो सकते हैं, ऐड हो सकते हैं कि आप जाके देख सकते हैं। और जैसे ही आप प्ले लिस्ट में जाएंगे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको EPFO 2023 दिखेगा, वहाँ पे आपको सारा सीक्वेंस में जो है टेस्ट मिल जाएगा। तो जो लोग भी अभी एग्जाम देने वाले हैं वो लोग टेस्ट जाके जरूर देख लेंगे। पैरेलली में RO ARO का हम लोग टेस्ट सीरीज कर ही रहे हैं, तो वो भी जाके आप देख सकते हैं। इसके अलावा प्ले लिस्ट पे आप जाएंगे तो वहाँ पे आपका NCERT batch करके सेक्शन दिखेगा, तो वहाँ पे सारा लेक्चर जो अभी तक हुआ है वो सारा लेक्चर आपको मिल जाएगा। चलिए, तो मैं अपने साइड से काम कर रहा हूँ, आप लोग जो है अपने साइड से काम करते रहेंगे, फिर हम लोग का काम कंप्लीट हो जाएगा, यानी जो हम टारगेट बनाए गए बनाए हैं वो अचीव कर लेंगे। पिछले लेक्चर में हम एक बात किए थे bpsc 69 को लेके स्पेशली, तो जल्द ही इसके लिए हम लोग लेके स्टार्ट करेंगे बैच। तो bpsc 69 को लेके मैं बताया था कि अधिक लोगों को नहीं, यहाँ पे 50 लोग।
पचास लोग अगर यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है, जो इंटरेस्टेड हैं कि बिल्कुल हमको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, तो वैसे में इनको हम गाइड यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है जो भी इंटरेस्टेड हैं और पर डे यदि सात से आठ घंटा आप अपना स्टडी और जो है निकाल सकते हैं, वैसे लोग ही केवल मैसेज करेंगे। और जिनको bpsc 69 कंप्लीट जो है क्वालिफाई करना हो, यानी मैं बात कर रहा हूँ प्री, मेंस और आपका इंटरव्यू, तीनों स्टेज तक, प्री से मेंस और इंटरव्यू तक हम रहेंगे। और TEST SERIES वगैरह भी सारा कुछ ही आपको इसमें हम लोग करेंगे। आपका फीडबैक कमेंट वगैरह भी लिया जाएगा, आपका जो है देखा जाएगा कि आपका वीकनेस क्या है, आपका स्ट्रेंथ क्या है, यानी संपूर्ण एनालिसिस जो है एक जो कोर्स में चलाया जाता है वो सारा कुछ यहाँ पे आपको किया जाएगा, जिससे आपका रिजल्ट बन सके। तो वैसे हम पचास लोगों का बस यहाँ पे आपको बात किए हैं। तो आप लोग जो लोग इंटरेस्ट हैं वो लोग मैसेज करेंगे। नंबर आपको दिया गया है ऑलरेडी, मैं आपको बता देता हूँ, nine zero one five zero four zero five nine two, ठीक है। तो इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। बस उसमें आप लिख देंगे बीपीएससी जो है सिक्सटी नाइन करके, यहाँ पे मैसेज बस लिख देंगे। TELEGRAM पे आपको मैसेज करना है, यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पिछले यूनिट में हम लोग देख रहे थे जैन और बौद्ध धर्म। तो इससे पहले हम लोग क्या क्या देखे थे, एक इसका रिवीजन कर लेते हैं, फिर हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यूनिट हम लोग देखे थे, इसमें प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व देखे थे, यानी आपका, अच्छा जिनको भी लेक्चर अगर स्लो वगैरह लग रहा होगा, मान लीजिए कि वो लेक्चर को कम टाइम में देखना चाहते हैं, तो यूट्यूब आपको ऑप्शन देता ही, आप one point two five, one point five या जिस भी आप लेवल पे कंफर्ट जोन में अपने आप को महसूस करते हैं, ईजिली सुन पाते हैं, आप वहाँ पे जो है इसको करके लेक्चर को देख सकते हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे प्राचीन भारत के इतिहास, ठीक है, यानी पहला हम लोग यूनिट देखे थे इसमें कि इतिहास का आखिर महत्व क्या है, और उसी के अंतर्गत हम लोग पढ़ने का प्रयास किए थे, जानने का कि वर्तमान में जो है अतीत की प्रासंगिकता क्या है, कि एक जो है अच्छे वर्तमान के लिए, अच्छे भविष्य के लिए क्या जो है अतीत को जानना जरूरी है, तो इसके ऊपर डिटेल में बात हुआ था, ठीक है। अगला यूनिट हम लोग देखे थे प्राचीन भारतीय जो है इतिहास का आधुनिक लेखन, क्योंकि आज हमारे पास जो इतिहास मौजूद है ये बिल्कुल आधुनिक लेखन ही है, क्योंकि इतिहास पहले से कहीं लिख के रखा गया नहीं था। ये आप देखेंगे तो अठारहवीं जो है शताब्दी के आसपास जो इतिहास अपना जो है क्रमबद्ध तरीके से लिखना शुरू हुआ। इसके बारे में हम लोग सेकेंड यूनिट में पढ़े थे आधुनिक लेखन के बारे में, और इसमें हम लोग दो विचारधारा देखे थे, एक उपनिषदवादियों का विचारधारा तथा उनका इतिहास में क्या योगदान है, और दूसरा हम लोग देखे थे आपको राष्ट्रवादियों की दृष्टि और उनका योगदान। तीसरा हम लोग देखे थे इतिहास लिखने का जो है स्रोत क्या है, इसके ऊपर डिटेल बात हुआ था, जैसे हम लोग पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत के ऊपर बात किए थे। नेक्स्ट यूनिट हम लोग देखे थे भौगोलिक ढांचा, यानी इतिहास में जो है भौगोलिक ढांचा का क्या इंपॉर्टेंस है, इसके ऊपर डिटेल में बात किया गया था, ठीक है। आप लोग जाके देखेंगे, आपका टाइम तो यहाँ पे एक्सपेंड होगा, कुछ खर्च होगा, लेकिन आपका बेसिक कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। ये मैं यहाँ पे दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो लोग भी इस लेक्चर को पूरे ईमानदारी के साथ इसको जो है फॉलो कर लेते हैं, जितना कुछ बताया जाता है, तो आपको इस सब्जेक्ट में कोई इशू नहीं आएगा।
इसके अलावा अगला हम लोग देखे थे स्टोन यूज यानी प्रस्तर युग, आदि मानव, यानी मानव जब यहाँ से आता है तो उसका जो है जीवन कैसे रहता है, यानी मानव का जीवन यानी खाना बदोश से लेके और मानव के जीवन में जब अस्थायित्व आता है यानी कृषि का आविष्कार हो जाता है, उस टाइम पीरियड का हम लोग यानी लाखों साल का इतिहास का अध्ययन किए थे, वो हम लोग आपको अध्ययन किए थे प्राग ऐतिहासिक काल में। नेक्स्ट हम लोग देखे थे ताम्रपाषाण काल, कृषक संस्कृति, यानी हम लोग इसमें पढ़े थे कि स्टोन के साथ साथ जब तांबा का खोज हो गया तो उस समय जो है संस्कृति कैसी थी उसके बारे में हम लोग पढ़े थे। और नेक्स्ट हम लोग देखे थे आपको हड़प्पा संस्कृति या कांस्ययुगीन सभ्यता, यानी यहाँ पे हम लोग देखे थे कि इसका भौगोलिक विस्तार क्या रहा था, नगर नियोजन कैसा था। चूँकि हड़प्पा जो है आपको संस्कृति को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रथम जो है नगरीय सभ्यता बोलते हैं। यदि हम इसको प्रथम नगरीय सभ्यता बोल रहे हैं तो इसका आखिर वजह क्या है, इसके ऊपर हम लोग पूरे डिटेल में जो है यहाँ पे चर्चा किए थे, ठीक है, कि आखिर नगरीय सभ्यता है तो क्यों है, सारा कुछ का आपको जवाब मिल गया होगा। उस समय की कृषि का क्या स्थिति था, शिल्प का क्या स्थिति था, व्यापार की क्या स्थिति थी, जो है प्रत्येक जो है पहलू पर चर्चा किए थे। आखिर ये जो हड़प्पा संस्कृति था, इतना जो है नगरीय सभ्यता था, इतना सारी चीज़ अच्छी थी, तो इसका आखिर पतन क्यों हो गया, इस सब के ऊपर हम लोग चर्चा किए थे। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखे थे आर्यों का आगमन और ऋग्वैदिक युग, ठीक है। और इसमें हम लोग देखे थे कि आर्य लोग यहाँ पे आए तो इनिशियल में जो है कहाँ थे, उनका भौगोलिक प्रसार क्या था, ठीक है, उनका जो है मूल निवास स्थान क्या था, उसको लेके हम लोग बातचीत किए थे। उनकी राज्य व्यवस्था की थी क्या थी, क्या उनके अंदर जो है कोई एक नगर जो है डेवलप हुआ था, तो इन सब के ऊपर जो है डिटेल में जो है चर्चा हुआ था। इसके बाद हम लोग देखे थे ऋग्वैदिक काल के बाद उत्तर वैदिक काल, यानी ऋग्वैदिक काल में जो धार्मिक स्थिति थी उसमें क्या चेंजेज आया था उत्तर वैदिक काल आते आते, आर्यों का प्रसार जो है कहाँ तक जो है फैल गया था, इसके ऊपर चर्चा किए थे। सामाजिक स्थिति के बारे में बात किए थे, ठीक है। तो इन सब मैटर पे काफ़ी डिटेल में जो है बात किया गया था। और नेक्स्ट यूनिट हम लोग देखे थे जैन और बौद्ध धर्म, यानी इसमें हम लोग जैन धर्म के बारे में पूरा जो है डिटेल में कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग देखने वाले हैं बौद्ध धर्म के बारे में। तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी आपको लिखने के लिए दिया गया था, आई थिंक आप जो है सभी लिख लिए होंगे। तो हम लोग सबसे पहले जैन धर्म में देखे थे कि आखिर इसका उद्भव का कारण क्या था, ठीक है। फिर हम लोग देखे थे कि जैन धर्म का प्रसार क्या रहा था, ठीक है, जैन धर्म का जो है क्या योगदान रहा हमारे समाज में, ठीक है, इन सब मैटर के ऊपर हम लोग चर्चा किए थे। तो जैन धर्म में हम लोग बेसिकली पढ़े थे कि आखिर ये जैन धर्म और बौद्ध धर्म का उदय कैसा होता है, ठीक है, आखिर इसका उदय होने का कारण क्या है, तो इसके ऊपर डिटेल में हम लोग बात कर चुके थे। और फिर हम लोग जैन धर्म में देखे थे कि इसका आखिर पृष्ठभूमि क्या रहा था जैन धर्म का, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर से लेके और चौबीसवें तीर्थंकर तक हम लोग बात किए थे। ठीक उस समय देखे थे कि जैन का दर्शन क्या था, फिलोसफी क्या था। देखिए ओवरऑल जो है जैन धर्म हो या बौद्ध धर्म या कोई धर्म की मैं बात करूं तो उसका जो है अंतिम जो है लक्ष्य क्या होता है, मोक्ष प्राप्ति। तो बस मोक्ष प्राप्ति को लेके अलग अलग तरीका यहाँ पे बताया जाता है। तो जो तरीका सबसे आसान होगा उसको ज़्यादा लोग मानेंगे, ठीक है। और आप देख रहे हैं कि जो उत्तर वैदिक काल आ रहा है तो उसमें जो आपका वैदिक जो है क्रमकांड जो है वैदिक धर्म में काफ़ी ज़्यादा व्याप्त हो गया था और इसको लेके जो है काफ़ी लोग परेशान थे, ठीक है। हम लोग इसके ऊपर कल में डिटेल में बात किए थे। और ऐसे में ये जैन और बौद्ध धर्म का आपका उदय होता है। क्योंकि यहाँ पे जो है आपको उतना जटिलता जो है नहीं दिखाया जाता है जैसे आपको पहले से मौजूद है। यहाँ पे कर्मकांड जो है व्याप्त नहीं होता है। बौद्ध धर्म में तो देखेंगे तो बिल्कुल सिंपल सा बौद्ध धर्म की कहानी है। तो बौद्ध धर्म का प्रसार होने का ये रीजन रहा था, ठीक है। तो ये सब मैटर पे चर्चा किए थे, बाकी प्रश्न वगैरह भी हम लोग देखे थे। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं बौद्ध धर्म, ठीक है। बौद्ध धर्म में सबसे पहले इसका हम पृष्ठभूमि देख लेंगे, ठीक है। फिर महात्मा बुद्ध के बारे में पढ़ेंगे, चूंकि यहाँ पे महात्मा बुद्ध के अलावा किसी के बारे में हमको पढ़ना है नहीं, तो महात्मा बुद्ध के जीवन के बारे में पढ़ेंगे, महात्मा बुद्ध के दर्शन के बारे में हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि बौद्ध धर्म को लेकर संगीतियाँ जो है कौन कौन सी हुई। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि बौद्ध धर्म में साहित्य की क्या स्थिति था। साथ ही साथ हम लोग जो है बौद्ध धर्म के संरक्षक देखेंगे, यानी कौन जो है शासक या इसके अनुयायी हुए, आखिर इसके अनुयायी हुए तो क्या इसमें महिलाएं और पुरुष दोनों शामिल थे, इसके ऊपर डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे। फिर हम लोग देखेंगे बौद्ध धर्म के जो है कला के बारे में, ये सब हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। बाकी देखिए बौद्ध से रिलेटेड हम लोग एक कल मैप देखे थे, आप सब देख ही पा रहे होंगे, ठीक है। ये बौद्ध से रिलेटेड जो है कहाँ कहाँ ये सब वो उनका मूवमेंट रहा था, ठीक है। चलिए कल ये सब तथ्य हम लोग देख चुके थे। चलिए तो यहाँ तक कहानी हो गई थी। तो आज हम लोग को देखना है यहाँ से आपको गौतम बुद्ध और बौद्ध धर्म, ठीक है। तो गौतम बुद्ध और बौद्ध धर्म के बारे में, ठीक है, हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा इसके पृष्ठभूमि बैकग्राउंड के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ध्यान से बस इसको सुन लेंगे इस कहानी को, ठीक है। ऐसा जातक ग्रंथ में आपको बताया जाता है कि बौद्ध का जो है ये पाँच सौ इक्यावनवा जन्म था, यानी बौद्ध इससे पहले, यानी बुद्ध इससे पहले 550 बार जन्म ले चुके थे, ठीक है, ऐसा बताया जाता है इसमें। बौद्ध धर्म में हम लोग आगे जाके देखेंगे कि बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, आपका हीनयान और महायान, ठीक है। महायान से संबंधित लोग जो है बौद्ध को भगवान मानने लगे थे, हीनयानी जो है इन्हें आपको महामानव ही समझते थे। तो बौद्ध का जो है उद्भव अगर देखें बौद्ध धर्म का, तो इसके ऊपर तो हम लोग कारण देख लिए थे कि आखिर ये बौद्ध धर्म का उदय कैसे हुआ था, ये हम लोग कल डिटेल में चर्चा कर लिए थे कि आखिर इससे पहले क्या स्थितियाँ थी, वैदिक जो है उत्तर वैदिक काल में क्या क्रमकांड आ गया था जिसके वजह से ये जो है बौद्ध धर्म यहाँ पे आया।
तो बुद्ध के बारे में अगर बात करें, यानी सिद्धार्थ के बारे में, ठीक है, तो पहले बुद्ध नहीं थे, सिद्धार्थ थे। तो एक्चुअली कहानी ये हुआ था कि महामाया जो इनकी माता थी, ठीक है, वो एक सपना देखती हैं और सपने में वो क्या देखती है कि बुद्ध को जो है, बुद्ध बुद्ध भगवान जिनको हम लोग बोल रहे हैं, इनको जो है भगवान जो है बुद्ध को लेके हिमालय में जा रहे हैं और वहाँ पे इनको नहलाया जा रहा है हिमालय में, ठीक है। और एक जो है हाथी कमल का फूल लेके उनकी तरफ जो है बढ़ रहा है। ये जो है वो सपना में देखती है और यही जो है सपना ये सुदोधन से जो है उसके ऊपर चर्चा करती है और सुदोधन जो है इस बात का चर्चा जो है अपने राज्य ज्योतिषी से करते हैं और ज्योतिषी जो है इन सब घटनाओं को सुन के और उनका रिप्लाई होता है कि ये जो बालक नहीं तो चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, नहीं तो चक्रवर्ती सन्यासी बनेगा, ठीक है। दो ओपिनियन आता है इनका। अब ऐसे में ये जो सुदोधन होता है थोड़ा घबरा जाते हैं। ये जो अगर चक्रवर्ती सन्यासी, चूँकि ये राज परिवार से बिलोंग करते थे, आप सभी को पता ही है, तो ऐसे में इनका सिद्धार्थ का जो है अगर देखें, इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ ही था, तो इनका जल्दी जल्दी जो है इनका शादी करा दिया जाता है ताकि जो है ये जो है पारिवारिक बंधनों में ही बंद कर रहें, अपने राज जो है पाठ को आगे बढ़ाएं। लेकिन आप सभी को पता है जिसको जहाँ जाना होता है वो आखिर चला ही जाता है, चाहे आप कोई भी व्यवस्था कर लें, ठीक है। नियति जहाँ ले जाना चाहती है वहाँ लेके चली ही जाती है, ठीक है। तो खैर इनको जो है बौद्ध को जो है राजपाट पूरा, अगर इनका शुरुआत बचपन में आप बात करेंगे तो पूरे जो एक राज कुमार का जो जीवन होता है वही इनको व्यतीत जो है करने के लिए विवश किया गया और उसी माहौल में जो है इनको रखा गया। इनको जनरली जो है महल से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, लेकिन एक बार जो है ये महल से बाहर निकलते हैं और ये चार जो है आपको चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं। एक बूढ़े को देखते हैं, एक बीमार को देखते हैं और एक डेड बॉडी को देखते हैं और एक सन्यासी को देखते हैं, ठीक है। और ऐसे में देखते हैं कि बूढ़ा व्यक्ति काफ़ी परेशान है, रोग वगैरह उनको बहुत सारा परेशान किया हुआ है और अपने जीवन से वो खुश नहीं है। बीमार व्यक्ति को देखते हैं, वो भी अपने जीवन से परेशान है, ठीक है। डेड बॉडी को देखते हैं, उसके साथ कुछ लोग जो है रोते हुए जाते हैं। लेकिन जब एक सन्यासी को देखते हैं तो सन्यासी पूरा मस्ती में था और ऐसे में बुद्ध को लगा, यानी सिद्धार्थ को लगा, अभी बुद्ध नहीं बने थे, ये सन्यास मार्ग ही क्या है सबसे अच्छा है। और ऐसे में क्या करते हैं वो महल छोड़ देते हैं, ठीक है। और ऐसे में ज्ञान की खोज में जो है वो आगे निकल जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ कहानी बताया जाता है। ये तो एक पहला आपको मैं स्टोरी बताया जो कुछ किताबों में इसका वर्णन किया गया है, लेकिन एक और तथ्य बताया गया है कि आखिर बुद्ध का जो है घर छोड़ने का क्या जो है दूसरा रीजन रहा होगा। क्योंकि देखिए बताया गया था कि।
इनके जो बुद्ध के पिता थे वो शाक्य प्रधान थे, ठीक है, और इनकी माता जो थी वो आपको कोली गणराज्य की थी, यानी ये हो गया आपका कोली गणराज्य और ये हो गया आपका शाक्य, ठीक है। और बीच में एक नदी था, ये जो नदी था आपका रोहिणी नदी, ठीक है। तो इसके जल बंटवारे के लेके हमेशा विवाद हुआ करता था, ठीक है, जल को लेके जो है झगड़ा हुआ करता था। और ऐसे में जो है बताया जाता है कि बुद्ध का हृदय परिवर्तन हो गया और वो घर छोड़ के जो है चले गए। खैर कहानी जो भी रही, वो घर तो छोड़े एटलीस्ट वहाँ पे, और आपको पता है कि ज्ञान के खोज में फिर से वो आगे निकल जाते हैं। ये इनका बुद्ध का जो है स्टोरी रहता है बचपन का, ठीक है। तो बुद्ध का बचपन का नाम याद रखेंगे, सिद्धार्थ है इनका, ठीक है। इनके पिता जो है सुदोधन, ठीक है, और ये शाक्य जो है गणराज्य के थे, शाक्य प्रधान थे। इनकी माता कोली गणराज्य की थी। ये सब बात याद रखेंगे। अब इन सब जो है लड़ाई को देख के बुद्ध का जो है हृदय परिवर्तन होता है और ऐसा बताया जाता है कि वो क्या करते हैं, अपना गृह त्याग कर देते हैं। और गृह त्याग करते हैं तो देखते हैं कि आखिर ये जो है इंसान जो है बीमार आखिर क्यों रहता है, आखिर इंसान कैसे खुश रह सकता है, और ये मानव कल्याण के लिए जो है गृह त्याग करते हैं, ठीक है। और ऐसे में जो है ये बुद्ध के दो साथी रहते हैं, एक उनका घोड़ा और एक उनका सारथी। घोड़ा का नाम था उनका कंथक और सारथी का नाम था चंतक, ठीक है। तो एक अनोमा नदी होता है, अनोमा नदी के पास जो है घोड़ा और सारथी दोनों के साथ वो पहुंचते हैं और वहाँ पे क्या करते हैं, उन लोगों का साथ छोड़ देते हैं दोनों का, और अपना सिर मुड़वा लेते हैं और वहाँ से बिल्कुल गृह त्याग करते हुए और वहाँ से वो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे कहानी बनता है। और ऐसे में अब बुद्ध क्या करते हैं, भटकते रहते हैं, ठीक है। अलार कलाम के पास जाते हैं वैशाली में, ठीक है, साक्ष्य दर्शन के वो आचार्य थे और उनका जिज्ञासा वहाँ भी शांत नहीं होता है। अब उनका प्रश्न होता है कि आखिर हम जो है ये ज्ञान की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं, भगवान को जो है कैसे जान सकते हैं, ये सब उनके मन में जो है प्रश्न था, अध्यात्म को कैसे जान सकते हैं। लेकिन उनका इच्छा जो है ये जो है पूरा नहीं हो पाता है, काफ़ी जगह भटकते रहते हैं और आखिरकार जो है वो निरंजना नदी, ठीक है, निरंजना नदी पहुँचते हैं, ठीक है, वहाँ भी प्रयास करते हैं, ठीक है। और वहाँ पे जो है पांच ब्राह्मण सन्यासी उनको मिलते हैं, उनके साथ जो है ध्यान वगैरह लगाते हैं, ठीक है। और उनको कोई बता देता है गुरु कि आप जो है अपना जिस दिन आपका जो है भोजन एक जो है अन्न के दाने के बराबर हो जाएगा, यानी मान लीजिए एक अन्न का दाना यानी एक चावल का टुकड़ा, तो एक चावल के टुकड़े के बराबर जिस दिन आपका भोजन आपका हो जाएगा उस दिन आपको ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन आपको पता है कि जिस दिन आपका चाहे हमारा या किसी भी मानव का यदि एक जो है।
चावल के टुकड़े के बराबर अगर भोजन हो जाता है तो फिर तो उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा, तो ज्ञान की प्राप्ति क्या होगी। खैर बुद्ध को लास्ट में ज्ञान जो है होता है कि ऐसा कुछ नहीं है, फिर बाद में जो है भोजन वगैरह वो कर लेते हैं, ठीक है। और फिर बुद्ध को जो है यहाँ पे बुद्ध पूर्णिमा के दिन जो है उनको ज्ञान प्राप्त होता है, और ऐसे में उनको ज्ञान प्राप्त होने के बाद वो क्या करते हैं, आपका ज्ञान वगैरह देने का काम करते हैं। फिर संसार को देखते हैं, ठीक है, संसार में ढूंढते हैं कि आखिर दुख का कारण क्या है, आखिर ये दुख क्यों होता है, दुखमय संसार क्यों है, आखिर इतना दुखी क्यों है संसार, आखिर दुख जो है हम लोग निवारण कैसे कर सकते हैं, और इस सब के तरीका के ऊपर भी बात करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं, ये तो एक पृष्ठभूमि हो गया, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ से कहानी शुरू होता है। गौतम बुद्ध या सिद्धार्थ महावीर के समकालीन ही थे, ठीक है, उनके पैरेलल ही थे। देखिए परंपरा के आधार पे कहा जाता है कि उनका जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में शाक्य नामक जो है क्षत्रिय कुल में कपिल वस्तु के निकट नेपाल की तराई के अवस्थित लुम्बिनी में हुआ था। तो इनका जन्म जो है बताया जा रहा है कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ है, याद रखेंगे। कहाँ हो रहा है? शाक्य नामक जो है क्षत्रिय कुल में कपिल वस्तु के निकट नेपाल की तराई में लुम्बिनी में हो रहा है। कपिल वस्तु की पहचान बस्ती जिले में पिपरहवा से की गई है। प्रतीत होता है कि गौतम के पिता जो है कपिल वस्तु के निर्वाचित राजा और गणतांत्रिक जो है शाक्यों के प्रधान थे। ये जो है गणतांत्रिक यहाँ पे राज्य चल रहा था और उसी के इनके जो है पिता जो है प्रधान थे। उनकी माता जो है, जैसे मैं बताया अभी, कौशल राजवंश की कन्या थी और इस प्रकार महावीर की तरह वो भी जो है उच्च कुल से ही आते थे। गढ़ राज्य में उत्पन्न होने के कारण उनमें कुछ जो है सामंतवादी भावना भी आई थी। क्योंकि देखिए जो गणराज्य में होगा उसके अंदर सामंतवादी भावना तो आ ही जाएगी, क्योंकि गणराज्य का नींव ही क्या है आपका, ठीक है, समतावादी भावना यहाँ ही जाएगी यहाँ पे। तो सामंतवादी मैं बोल दिया था, यहाँ पे समतावादी होगा, ठीक है। समतावादी मतलब सबको जो है समान दृष्टिकोण से देखने वाला, ठीक है। तो गणराज्य का मतलब ही है, ठीक है। चलिए, तो जैसा परिवेश होता है आप देखते हैं वैसा ही व्यक्ति का विचारधारा हो जाता है, ठीक है। तो यदि समतावादी जो है विचारधारा में कोई पला बढ़ेगा तो उसका समतावादी विचारधारा ही होगा। बचपन से ही गौतम का ध्यान जो है कहाँ आध्यात्मिक चिंतन की ओर था। शीघ्र ही उनका विवाह जो है करा दिया गया, पर दाम्पत्य जीवन में उनका मन नहीं रमा और वे जो है लोगों के संसारिक दुख को लेकर द्रवित हो जाते थे। ऐसे दुखों के निवारण का उपाय सोचने लगते थे कि आखिर ऐसा दुख है तो क्यों है और इसका निवारण हम कैसे कर सकते हैं। उनतीस वर्ष की उम्र में महावीर की तरह क्या करते हैं, घर से निकल पड़े और सात वर्ष तक भटकते रहने के बाद पैंतीस वर्ष की उम्र में बोध हो गया और उनको जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई। एक पीपल के वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और तब से वो बुद्ध अर्थात प्रज्ञावान कहलाने लगे।
तो सिद्धार्थ को ज्ञान हो जाने के बाद उनको क्या बताया गया? बुद्ध बताया गया, ठीक है। गौतम बुद्ध जो है अपने ज्ञान का जो है प्रथम प्रवचन बनारसी के सारनाथ नामक स्थान पे किए, ठीक है। ऐसा यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। लेकिन आप देखेंगे तो सबसे पहला उपदेश जो है ये दो बंजारे लोग को देते हैं, एक तपस्सु और एक मल्ली, दोनों बंजारे थे, ठीक है। और इसके बाद ये सारनाथ पहुंच के और पांच ब्राह्मणों को देते हैं। ये थोड़ा सा डेप्थ में कहानी हुआ, अगर कहीं आपसे क्वेश्चन बना दिया जाए, यूपीएससी में ही आपसे पूछा जा सकता है बात, बाकी स्टेट पीसीएस में तो आपसे जब पूछा जाएगा तो आप आंसर यही करेंगे, ठीक है, कि सबसे पहले वो प्रथम जो है सारनाथ में जाके ज्ञान देते हैं पांच जो है ब्राह्मणों को, ठीक है। पांच ब्राह्मणों को उपदेश देते हैं, उनका नाम था आपका आंज, असजी, बज और महानाम और बद्दिये, ये पांच नाम था। खैर कहानी आगे बढ़ता है। उन्होंने लंबी लंबी यात्रा करके अपना धर्म संदेश दूर दूर तक पहुंचाया। वह शरीर से जो है खूब तगड़े थे, इसलिए वह एक दिन में 20 से 30 किलोमीटर तक पैदल चल देते थे और वे लगातार जो है 40 साल तक उपदेश जो है देते रहे, चिंतन मनन करते रहे, घूमते रहे, भटकते रहे। केवल बरसात में ही वह एक स्थान पर टिक कर रहते थे, ठीक है। तो बरसात के अलावा जो है हमेशा जो है एक जगह से दूसरे जगह तक घूमते हुए अपना उपदेश दिया करते थे। नेक्स्ट देखते हैं, इस लंबी अवधि में उनका जो है ब्राह्मणों सहित बहुत से प्रतिद्वंदी कट्टरपंथियों से मुकाबला भी हुआ। और ऐसे में जाहिर है कि जो पहले से धर्म व्याप्त है तो आपका जो है मुकाबला होना ही है, तो बहुत सारे कट्टरपंथियों से उनका मुकाबला होता है, पर वे शर्तार्थ में शर्तार्थ में सभी को पराजित करते थे। उन काफ़ी ज्ञानी थे तो उनसे जो है तर्क शक्ति में कोई जीत नहीं सकता था। उनके जो है धर्म प्रचार के कार्यों में ऊंच नीच, अमीर गरीब, स्त्री पुरुष के बीच कोई भेदभाव नहीं रहता था। एक परंपरा के अनुसार गौतम बुद्ध जो है अस्सी वर्ष की उम्र में चार सौ जो है तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर नामक स्थान में ये स्वर्गवासी जो है हो गए। यानी पाँच सौ तिरसठ जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में इनका जन्म होता है और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में जो है कुशीनगर के समीप इनका क्या होता है, ये इनका मृत्यु हो जाता है। इस स्थान की पहचान पूर्वी उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में कसिया नामक गांव में की जाती है, किंतु पुरातत्व के आधार पर वर्धमान महावीर और गौतम बुद्ध को निश्चित रूप से छठी शताब्दी ईसा पूर्व में रखना कठिन है। दोनों का संबंध जो है नगरों से है जिनका उदय पाँच सौ ईसा पूर्व तक नहीं हुआ था। अब हम लोग बौद्ध धर्म के बारे में जो है मोटा मोटा कहानी देख लिए। अब बौद्ध धर्म के जो है हम लोग सिद्धांत के बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर जो है बौद्ध धर्म का सिद्धांत जो है क्या क्या रहा। अच्छा, बौद्ध जो है घूम घूम के उपदेश दिया करते थे, आप सभी को पता है। और ऐसे में सबसे अधिक उपदेश जो है ये श्रावस्ती में, और अंतिम उपदेश जो है ये सुभद्र में यहाँ पे श्रवण को जो है दिए थे, ठीक है, कृषक को दिए थे, याद रखेंगे।
तो बौद्ध धर्म के सिद्धांत के बारे में बात करेंगे। चार सिद्धांत के बारे में बात किए थे। एक दुखमय है संसार, दुख समुदाय के बारे में, निवारण के बारे में और इसका तरीका। आखिर ये दुखमय संसार क्यों है और दुख समुदाय जो है दुखों का कारण क्या है और इसका निवारण क्या है और इसका तरीका क्या हो सकता है। तो ये इसका तरीका बताए थे कि अष्टांगिक मार्ग को जो अपनाएगा वो जो है दुख निरोधी जो है, यानी दुख जो है उसको कम होगा यहाँ पे। खैर चलिए इनके सिद्धांत के बारे में पढ़ते हैं। बुद्ध बड़े जो है व्यवहारिक सुधारक थे, ठीक है। उन्होंने उन्होंने अपने समय की वास्तविकताओं की खुली आंखों से देखा था, काफ़ी व्यवहारिक थे। वे उन निरर्थक वाद विवाद विवादों में नहीं उलझे जो उनके समय में आत्मा और परमात्मा के बारे में जोरों से चल रहा था, ठीक है। आज भी चलता है, आप सभी को पता ही है। उन्होंने अपने को संसारिक समस्याओं में लगाया। उन्होंने कहा कि संसार दुखमय है और लोग केवल काम के कारण दुख पाते हैं, यानी इच्छा और लालसा के कारण ही दुख पाते हैं। ये बुद्ध का कहना था। यदि काम अर्थात लालसा पे अगर विजय पाई जाए तो निवारण जो है प्राप्त हो जाएगा, जिसका अर्थ है जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिल जाएगी। और हर एक धर्म में आप देखेंगे तो यही आपको बताया जाता है कि आप मोक्ष की जो है प्राप्ति करेंगे, यानी जन्म और मृत्यु के चक्र से आपका मृत्यु हो जाएगा, यानी आप भगवान के समीप जाके जो है वहाँ पे, यानी पुनः जो है आपका इस संसार संसार में जो है जन्म नहीं होगा। और बुद्ध देखिए क्या बताते हैं कि आखिर संसार दुखमय है तो लोग जो है केवल किस के कारण दुख है, इच्छा और लालसा के कारण दुख है, ठीक है। यदि काम अर्थात लालसा पे अगर विजय पा लिया जाए तो निर्माण प्राप्त हो जाएगा। ये किसका कहना था? बुद्ध का कहना था। और जन्म मृत्यु के चक्र से हम लोग मुक्त हो जाएंगे। गौतम बुद्ध ने दुख की निवृत्ति के लिए अष्टांगिक मार्ग को बताया, यानी अष्टविध जो है साधन बताया। ये अष्टांगिक मार्ग जो है ईसा पूर्व तीसरी सदी के आसपास के एक ग्रंथ में बुद्ध के द्वारा बताया गया है, ठीक है। तो अष्टांगिक मार्ग बताया गया कि इसको जो भी मानेगा वो जो है आपको दुखी नहीं रहेगा। ये आठ साधन क्या क्या है? पहला है आपका सम्यक दृष्टि, ठीक है। फिर आपका सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक जो है कर्मांत, सम्यक जो है आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। ये आठ मार्ग बताया गया, ठीक है। और बताया गया कि इसको जो फॉलो करता है, जो सम्यक दृष्टि रखता है, सम्यक संकल्प रखता है, सम्यक वाक बोलता है, सम्यक कर्म रखता है, सम्यक अजीव, सम्यक व्यायाम करता है और सम्यक स्मृति रखता है, तो सम्यक समाधि, ये सब अगर करता है तो ये दुखों का निवारण वो अपना कर सकता है। देखिए, यदि कोई व्यक्ति इन आठ मार्गों का अनुसरण करे तो उसे पुरोहितों के फेरे में नहीं पड़ना पड़ेगा और वे अपना लक्ष्य जो है प्राप्त कर लेंगे। खुद ही आप लक्ष्य अपना प्राप्त कर लेंगे, किसी पुरोहित की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी कर्म कांड की, किसी बलि देने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। उनकी शिक्षा है कि न आध्यात्मिक विलास करना चाहिए, ना आपको अत्याधिक आपको संयम रखना चाहिए। उनकी शिक्षा यही थी कि ना आप अत्याधिक क्या करें, विलास करें, और ना ही अत्याधिक संयम में रहे। वो मध्यम मार्ग के प्रशंसक थे, ठीक है।
चलिए, जैन तीर्थंकरों की तरह बुद्ध ने भी अपने अनुयायियों के लिए आचार नियम जो है बनाया था, जिस निर्धारित किया था, जिसको आप देखेंगे हम लोग यहाँ भी आपको सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक तीन जो है बौद्ध ग्रंथ आपको मिलते हैं। तो यदि बौद्ध के आप अनुयायी हैं तो आपको कुछ नियम जो है पालन करना पड़ेगा। और इस आचार संहिता का मुख्य नियम पहला क्या था, देखिए पराये धन का लोभ नहीं करना है, ये था। दूसरा, हिंसा नहीं करना है। तीसरा, नशे का सेवन नहीं करना है। चौथा था, झूठ नहीं बोलना है। पांचवा, दुराचार से दूर रहना है। सामाजिक आचरण के ये नियम सामान्य रूप से प्राय सभी धर्मों में निर्धारित है। आप देखेंगे सभी धर्म जो है इस बात को बताता है आपको कि पराये धन का लोभ नहीं होना चाहिए, हिंसा आपको नहीं करना है, नशे का सेवन नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, दुराचार नहीं करना है, दुराचार से जो है आपको दूर रहना है। ये सब जो है इनके द्वारा बातें बताई गई। बौद्ध धर्म की जो है विलक्षणताएं और इसका प्रसार का कारण। आप देखेंगे बौद्ध धर्म जो है काफ़ी जो है देशों में आज माना जाता है, आखिर इसका जो है कारण क्या था, ठीक है। बौद्ध धर्म का जो है विलक्षणता जो है क्या अलग था बौद्ध धर्म में आखिर, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। देखिए, बौद्ध धर्म जो है ईश्वर और आत्मा को नहीं मानता है। इस बात को हम भारत के धर्मों का इतिहास में क्रांति कह सकते हैं, ईश्वर और आत्मा को जो है नहीं मानना। बौद्ध धर्म जो है शुरू में दार्शनिक वाद विवादों से जंजाल में फंसा नहीं था, इसलिए सामान्य लोगों को भाया। ये जो दार्शनिक जो है वाद विवाद वाली बात है यहाँ पे नहीं थी, तो सामान्य लोग इसके प्रति क्या हुए, काफ़ी आकर्षित हुए। ये विशेष रूप से जो है निम्न वर्णों का समर्थन पा सका, क्योंकि इस वर्ण व्यवस्था में वर्ण व्यवस्था की निंदा की गई थी। आप देखे थे उत्तर वैदिक काल में कि शूद्र को तो आपको ना शिक्षा का अधिकार था, ना आपको धार्मिक क्रिया का अधिकार था, तो ऐसे में जो है उन वर्गों को क्या करता है, ये आकर्षित करता है। बौद्ध संघ का दरवाज़ा जो है हर किसी के लिए खुला रहता था, चाहे वह किसी भी जाति का क्यों ना हो। संघ में प्रवेश का अधिकार स्त्रियों को भी था, जिससे उन्हें पुरुषों की बराबरी भी प्राप्त होती थी। ब्राह्मण धर्म की तुलना में बौद्ध धर्म अधिक उदार और अधिक जो है जनतांत्रिक था। सभी के लिए दरवाज़ा खुला है, कोई धर्म वर्ण जाति के आप हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अधिक उदार भी था। स्त्रियों को भी यहाँ पे देखिए, स्त्री को कैसे जो है स्थिति खराब हुआ था उत्तर वैदिक काल में, लेकिन यहाँ पे देखिए सभी के लिए जो है दरवाजे खुला हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। अगला देखिए, बौद्ध धर्म जो है वैदिक क्षेत्र के बाहर के लोगों को अधिक भाया और वे लोग आसानी से इस धर्म को दीक्षित हो गए, जो भी वैदिक क्षेत्र से बाहर के थे। मगध के निवासी इस धर्म की ओर तुरंत उन्मुख हुए, क्योंकि कट्टर ब्राह्मण उन्हें नीच मानते थे। आपको पता है कि हम बात किए थे उत्तर वैदिक काल में कि आर्य लोग जो है कहाँ तक आपको गंडक नदी तक पहुंच गए। गंडक के जो है उस पार वो जा नहीं पाते थे, तो गंडक के उस पार वो नहीं गए और वो क्या बता दिए कि गंडक के उस पार जो है अनार्य लोग रहते थे। और ऐसे में जब भी अनार्य लोग जो है इस आर्य प्रदेश में आया करते थे तो यज्ञ शुद्धि वगैरह किया जाता था। ये लोग जो है राक्षस हैं, ये लोग जो है मानव हैं नहीं। तो ऐसे में आपको पता है कि मगध के निवासी इस धर्म की ओर तो आकर्षित होंगे ही। जो कट्टर ब्राह्मण उन्हें नीच मानते थे। मगध के आर्य की पुण्यभूमि आर्यव्रत अर्थात आधुनिक उत्तर प्रदेश की सीमा से बाहर पड़ता था, यानी मैं गंडक का जो सीमा बता रहा हूँ। अभी भी उत्तर बिहार के लोग गंगा के दक्षिणी जो है मगध में मरना पसंद नहीं करते हैं। आगे देखिए, बुद्ध के व्यक्तित्व और धर्मोपदेश करने की उनकी प्रणाली दोनों ही बौद्ध धर्म के प्रचार में सहायक हुई। तो सबसे पहले देखिए, जैसे मैं बताया कि बौद्ध धर्म का उदय हुआ तो किस रीजन में उदय हो रहा है। जैसे मान लीजिए ये हुई गंडक नदी, ठीक है, इधर जो है आर्य लोग हैं, नीचे मान लीजिए यहाँ पे आर्य लोग हैं, आर्य लोग का प्रसार है। ये गंडक नदी को पार नहीं कहें, इसको क्या बोल दिए, अनार्य बोल दिए, और यही आपका मगध वाला क्षेत्र हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे बुद्ध धर्म जो है यहाँ पे पनप पनपता है इनिशियल में, बाकी जो है इसका धीरे धीरे देखेंगे प्रसार जो है पूरे वर्ल्ड में होता है। देखिए, तो बुद्ध के व्यक्तित्व और धर्मोपदेश करने की उनकी प्रणाली दोनों बौद्ध धर्म के प्रचार में सहायक हुई, चाहे उनका व्यक्तित्व है चाहे उनका उपदेश देने का तरीका है। वे भलाई करके बुराई को भगाने तथा प्रेम करके घृणा को भगाने का प्रयास करते थे, ठीक है। भलाई करेंगे तो बुराई अपने ऑटोमेटिक समाप्त हो जाएगा, प्रेम करके हम लोग घृणा को भी समाप्त कर सकते हैं। निंदा और गाली से उन्हें क्रोध नहीं आता था। कठिन स्थितियों में वह धीरे और शांत बने रहते थे, ठीक है, धैर्य रखते थे और अपने विरोधियों का सामना चातुर्य और प्रत्युत्पन्नमति से करते थे। कहा जाता है कि एक बार एक अज्ञानी व्यक्ति उन्हें जो है गालियां दी, वे चुपचाप सुनते रहे, ठीक है, और उस व्यक्ति का जो है गाली देना बंद हुआ तो उससे पूछा, वत्स यदि कोई दान को स्वीकार नहीं करे तो उस दान का क्या होगा, बताओ। गाली जो दे रहा था उससे पूछते हैं कि कोई अगर मान लो कि अगर दान को स्वीकार नहीं करता तो उस दान का क्या होगा। विरोधी ने क्या उत्तर दिया, वह देने वाले के पास ही रह जाएगा। तब बुद्ध ने कहा, वत्स मैं तुम्हारी गालियां लेना स्वीकार नहीं करता, जो भी तुम गाली दे रहे हो अब तुम्हारे पास ही रह जाएगा, ठीक है। तो ऐसा विचारधारा इनका था बुद्ध का, ठीक है। जनसाधारण की भाषा पाली को अपनाने से बौद्ध धर्म के प्रचार में बल मिला। तो जो जनसाधारण का भाषा था उसी भाषा में जो है क्या किए, बौद्ध धर्म का प्रचार किए। इससे आम जनता में बौद्ध धर्म का प्रचार आसान हो गया। गौतम बुद्ध ने संघ की स्थापना की जिससे हर एक व्यक्ति जाति या लिंग के भेद के बिना प्रवेश इसमें कर सकता था, ठीक है। भिक्षुओं के लिए एक शर्त थी कि उन्हें संघ के नियमों को निष्ठा जो है पूर्वक बस पालन करना था। इसके अलावा कोई शर्त नहीं थी कि आप किस जाति के हैं, किस धर्म के हैं, किस वर्ण के हैं, ऐसा कोई इसमें कंडीशन नहीं था।
बौद्ध संघ में शामिल होने के बाद इसके सदस्यों को इंद्रिय निर्ग्रह, अपरिग्रह यानी धनहीनता और श्रद्धा का संकल्प लेना पड़ता था। आप अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखें, ठीक है, धनों पे जो है ध्यान नहीं देना आपको, श्रद्धा रखना है, सब संकल्प इनको रखना पड़ता था। इस प्रकार बौद्ध धर्म के तीन प्रमुख अंग थे, बुद्ध, संघ और धम्म। ठीक है, हम थोड़ी देर बाद और इसको एक क्रिप्स में आपको बता देंगे आगे चल के। संघ के तत्वाधान में सुसंगठित प्रचार की व्यवस्था होने से बुद्ध के जीवन काल में ही बौद्ध धर्म ने तेजी से प्रगति की। मगध, कौशल, कौशाम्बी के राजाओं ने अनेक गणराज्य और उनकी जनता ने बौद्ध धर्म को जो है अपना लिया। बौद्ध धर्म का प्रसार काफ़ी तेजी से बढ़ा और मगध के अलावा आपको कौशल, कौशाम्बी के राजाओं जो है और छोटे छोटे बहुत सारे गणराज्य जो है बौद्ध धर्म को अपना लिए। बौद्ध के जो है निर्माण के दो सौ साल बाद प्रसिद्ध जो है मौर्य सम्राट अशोक ने भी बौद्ध धर्म ग्रहण किया था, आप सभी को पता ही है। और यह जो है युग परिवर्तक घटना सिद्ध हुआ। अशोक ने अपने धर्म दूतों के द्वारा इस धर्म को मध्य एशिया, पश्चिमी एशिया, श्रीलंका में फैलाया और इसे विश्व धर्म के रूप में क्या कर दिया, एक रूप दे दिया। आज भी देखेंगे तो श्रीलंका, बर्मा, तिब्बत तथा चीन, जापान में के कुछ भागों में बौद्ध धर्म प्रचलित है। तो आज भी यहाँ बौद्ध धर्म आपको देखने को मिलेगा, चाहे श्रीलंका में चले जाएं, बर्मा में, तिब्बत में, चीन, जापान वगैरह में। और आज वहाँ के बौद्ध अनुयायी यहाँ पे आते हैं। अपनी जन्मभूमि से तो ये धर्म लुप्त हो गया, ठीक है, जन्मभूमि से यहाँ तो आपको देखने को नहीं मिलेगा, परंतु दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया और पूर्वी एशिया में आज भी जीता जागता हुआ है और आज भी ये धर्म आपको वहाँ पे है, ठीक है। अब देखते हैं कि बौद्ध धर्म के हरास के क्या कारण हुए, ठीक है, इसके ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए, ईसा के बारहवीं सदी आते आते बौद्ध धर्म भारत में लुप्त सा हो गया। कुछ परिवर्त परिवर्तित रूप में यह बंगाल और बिहार में ग्यारहवीं सदी तक रहा, किंतु उसके बाद यह धर्म सारे देश में पूर्णतः जो है चला गया। ऐसा मतलब क्यों हो गया कि यह धर्म जो है लुप्त हो गया? यानी धर्म का जननी जो स्थान है वहीं से धर्म लुप्त हो जाता है। हम देखते हैं कि आरंभ में हर धर्म सुधार की भावना से प्रेरित होता है, कोई भी धर्म जो है सुधार की भावना से ही प्रेरित होता है, परंतु कालक्रम वह अपनी क्रमकांडों और अनुसंधानों के जाल में फंस जाता है और जिसकी वह आरंभ में निंदा करता था बौद्ध धर्म में स्वरूप परिवर्तन करके, और ऐसा ही चक्र चला। और इसमें देखेंगे तो इसमें भी ब्राह्मणों की, ब्राह्मण धर्म धर्म की जो बातें थी वो बुराइयां यहाँ पे घुस गई, जिसके विरुद्ध इसने आरंभ में लड़ाई लड़ी थी वो बुराइयां फिर इसमें आ गई। और बौद्ध धर्म की जो है चुनौती का मुकाबला करने के लिए ब्राह्मणों ने अपने धर्म को सुधारा, ठीक है, तो धर्म को सुधारा किया गया। उन्होंने गोधन की रक्षा पे जो है बल दिया तथा स्त्रियों और शूद्रों के लिए धर्म का मार्ग जो है प्रशस्त कर दिया। तो आप देख रहे हैं उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों और शूद्रों को जो है धर्म का मार्ग जो उसके लिए उनके लिए ना शिक्षा का मार्ग खुला है। तो ऐसे में जो है ब्राह्मण धर्म में सुधार किया गया, ठीक है, और गोधन के भी रक्षा पर बल किया गया। दूसरी ओर जो है आपका बौद्ध धर्म में विकृतियाँ आती गई और धीरे धीरे बौद्ध भिक्षु जो है जनजीवन में मुख्य धारा से कटते गए ठीक है, तो यहाँ पे देख रहे हैं एक तरफ दूसरा जो है आपको ब्राह्मण धर्म में सुधार देखने को मिल रहा है और यहाँ दूसरी तरफ जो है बौद्ध धर्म में विकृतियाँ जो है धीरे धीरे आ रही है। उन्होंने जन सामान्य की भाषा पाली को छोड़ दिया और संस्कृत को ग्रहण कर लिया। अब आप देख रहे हैं पाली भाषा आखिर अपनाया गया था, क्यों अपनाया गया था कि ईजिली जो है आम जनता भी चीज़ें को समझ सके। लेकिन यहाँ जब आप संस्कृत अपना लीजिएगा तो क्या होगा ऐसे में, जो केवल विद्वानों की भाषा थी संस्कृत, और ईसा की पहली सदी में वो बड़ी मात्रा में प्रतिमा पूजन करने लगे। अब मूर्ति पूजा भी इसमें होने लगा। और आप इनिशियल में ही देखे थे कि बौद्ध का जो है क्या फिलोसफी था, तो बिल्कुल इसका अपोजिट ये लोग जा रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि बौद्ध जो है आगे चल के दो जो है भागों में बटा गया था, महायान और हीनयान। ठीक है, एक जो है बौद्ध को तो महामानव के रूप में पूजते हैं, जानते हैं, लेकिन दूसरे भगवान के रूप में, ऐसे में उनमें और इनमें क्या अंतर रह जाएगा, तो ये भी इसका जो है डिक्लाइन होने का कारण रहा। प्रतिमा पूजन करने लगे और उपासकों से खूब चढ़ावा भी लेने लगे, तो आप चढ़ावा भी लेने लगे। इस चढ़ावे के अतिरिक्त बौद्ध विहारों को राजाओं से भी भारी भारी संपत्ति दान मिलने लगे और इन सभी से बौद्ध भिक्षुओं का जीवन सुख का जीवन बन गया। तो जिसका वो त्याग करने के लिए बोल रहे थे वही यहाँ पे क्या हो गया, व्याप्त हो गया। नालंदा जैसे बौद्ध विहार तो दो दो सौ गांव से कर जो है तसीलते थे। ठीक है, अब ऐसे में इतना सारा टैक्स जो है तसीलेंगे, ऐसे में इतने सारे इनके पास पैसा आएगा, सुख जो है सुख जो है इनके जीवन में आ जाएगा। ऐसे में धर्म का प्रसार कहाँ से जो है पॉसिबल है। इतना सारा जो है पखंड आडंबर इसमें भी आपको व्याप्त होते दिख रहा है। सातवीं सदी के आते आते बौद्ध विहार विलासी लोगों के प्रभुत्व में आ गया। ठीक है, अब विलासी लोग जो है इसको लीड कर रहे थे और उन जो है कुकर्मों का केंद्र बन गया, उनके कुकर्मों का केंद्र बन गया, जिनका गौतम बुद्ध ने कड़ाई के साथ क्या किया था, निषेध किया था। बौद्ध धर्म का ये नया रूप जो है वज्रयान नाम से प्रसिद्ध हुआ। ठीक है, बिहारों में अपार संपत्ति और स्त्रियों के प्रवेश होने पर उनकी स्थिति भी बिगड़ी। ठीक है, तो जो भी बौद्ध विहार था, बिहार किसको बोलते हैं, जहाँ भी बौद्ध धर्म के लोग जो है रहते थे उसको हम बिहार बोलते थे। ऐसे में बिहारों में अपार संपत्ति आया, स्त्रियों के प्रवेश से उनकी स्थिति और भी बिगड़ी। बौद्ध भिक्षु नारी को जो है भोग की वस्तु समझने लगे। कहा जो है गया है कि एक समय बुद्ध ने अपने प्रिय शिष्य आनंद से कहा था, यदि बिहारों में स्त्रियों का प्रवेश न हुआ होता तो ये धर्म हजारों वर्ष तक टिकता। ठीक है, लेकिन जब स्त्रियों के प्रवेशाधिकार दे दिया गया तब ये धर्म केवल पाँच सौ वर्षों तक ही टिकेगा। अब शुरू में जो है अगर बौद्ध धर्म में देखेंगे आप तो बुद्ध खुद नहीं चाहते थे कि स्त्रियों का जो है इसमें प्रवेश हो, लेकिन उनकी जो मौसमी मौसी जो थी, मौसमी नहीं, ठीक है, उनकी जो मौसी थी आपको प्रजापति जो है गौतमी, तो गौतमी के जो है काफ़ी अनुनय विनय पे जो है बुद्ध जो है स्त्रियों का जो है प्रवेश दिए, और ऐसा उनका मानना था। और ऐसा भी ये प्रभाव देखा गया कि उसके वजह से भी यहाँ पे देखने को मिलता है। कहा जाता है कि जो ब्राह्मण शासक थे पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग जो थे, शुंग ने बौद्ध को जो है सताया और सताए जाने से कई उदाहरण ईसा के छठी शताब्दी सदियों में मिलते हैं। सय जो है संप्रदाय के हुण राजा मिहिरकुल ने सैकड़ों बौद्ध को मौत के घाट उतारा। ये भी बताया जा रहा है कि यहाँ पे जो आगे शुंग वंश के शासक आते हैं वो भी बौद्ध को जो है तहस नहस करने का प्रयास करते हैं। साथ साथ देखें हुण राजा जो मिहिरकुल हैं ये भी जो है बौद्ध को जो है मौत के घाट उतार रहे हैं। गौंड देश के शिव भक्त जो है शशांक, शशांक ने बोध गया में उस बोधि वृक्ष को काट डाला जिसके नीचे जो है बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। ठीक है, तो ये प्रश्न जो है पूछा जा चुका है आपके। वान सांग ने लिखा कि सोलह सौ स्तूप और बिहार जो है तोड़ डाले गए और हजारों जो है भिक्षु और उपासकों को मार डाला गया। ठीक है, इसमें से जो है कुछ ना कुछ आपको सच्चाई अवश्य होगी। इस पे बौद्ध की जो है प्रतिक्रिया कई देव जो है मलाव में देखी जा सकती है, जहां बोधिसत्व को हिंदू देवता के ऊपर खड़ा जो है दिखाया गया है। मध्यकाल के आरंभ में देखेंगे तो दक्षिण भारत में शैव और वैष्णव दोनों संप्रदाय के लोगों ने जैन और बौद्ध का कड़ा जो है विरोध किया था और ऐसे संघर्ष से बौद्ध धर्म अवश्य जो है कमजोर हुआ होगा। ये बौद्ध धर्म का जो है यहाँ पे कमजोर होने का सब हमको कारण दिख रहा है। बिहार में अपार संपत्ति को देखकर तुर्की हमलावरों की ललचाई नज़र उन पर पड़ी और ये जो है बिहार के उन लोभी हमलावरों को विशेष लक्ष्य हो गए थे। अब देखिए जो भी तुर्की थे वो क्या थे, लुटेरे थे, खानाबदोश थे, ठीक है, बर्बर जनजाति थे तुर्की लोग जो थे। और ये लोग जो है हमेशा जो है लालची निगाह से ही देखा करते थे, यानी इनका बस एक ही टारगेट होता था, कहीं भी संपत्ति है बस उसको लूटो और वहाँ से फिर निकल जाओ। तो इनको लगा कि जो भी बौद्ध विहार है ये आप काफ़ी अपार संपत्ति से जो है आपको भरा पूरा है और ऐसे में इन पे भी हमला किया गया। तुर्कों ने बिहार में अनेक बौद्ध भिक्षुओं का संहार भी किया, यद्यपि कुछ भिक्षु जान जो है बचाकर नेपाल और तिब्बत में भी भाग गए। मोटे तौर पे देखें हम लोग तो बारहवीं जो है सदी तक बौद्ध धर्म अपनी जो है जन्मभूमि से करीब करीब गायब ही हो चुका था। ठीक है, तो ऐसे जो है बौद्ध धर्म का यहाँ पे समाप्ति हुआ। और एक आपसे प्रश्न भी पूछा गया था, अब आप उसका जवाब जो है लिख पाएंगे। बौद्ध धर्म के उपादेयता और प्रभाव देख लेते हैं। संघ जो है बुद्ध बौद्ध धर्म अंततः लुप्त हो जाने के पे भी भारत के इतिहास में अपनी जो है अमिट छाप छोड़ गया। ईसा पूर्व छठी शताब्दी में देखें तो पूर्वोत्तर भारत की जनता के सामने जो समस्याएं खड़ी थी उनकी ओर बौद्ध ने प्रबल जो है जागरूकता दिखाई और लोहे के फाल वाले जो है हाल से जो है चली खेती, व्यापार, व्यापार की बात करें या सिक्का के प्रचलन से व्यापारियों और अमीरों के धन संचित करने का मौका मिला। ठीक है, अस्सी कोटि जो है अस्सी कोटि यहाँ पे धन वाले व्यक्तियों के भी चर्चा मिलती है। और इस सभी से सामाजिक और आर्थिक समानता भारी मात्रा में उत्पन्न हो गई थी और इसलिए जो है बौद्ध धर्म ने घोषणा की कि धन संचय नहीं करना चाहिए। इस धर्म के अनुसार दरिद्रता, घृणा, क्रूरता और हिंसा की जननी है। तो जो दरिद्रता है, घृणा है, क्रूरता और हिंसा की जननी है।
तो अगर धन संचय आप करेंगे, ठीक है, तो इसका परिणाम आपको क्या, अब कोई दरिद्र हो जाएगा, ठीक है, एक दूसरे से घृणा हो जाएगा, ठीक है, क्रूरता भी आ जाएगा और हिंसा भी होगा, ठीक है, कुछ लोग किसी को मारने लगेंगे लूटने के लिए कि हम इनका धन जो है लूटते हैं। तो ऐसे में जो धन संचय का दुष्परिणाम आपको देखने को मिल सकता है। इन बुराइयों को दूर करने के लिए बुद्ध ने उपदेश दिया था कि किसानों को बीज और अन्य सुविधाएं मिलनी चाहिए, व्यापारियों को धन मिलना चाहिए और श्रमिकों को मजदूरी मिलनी चाहिए। ऐसे में जो है समाज में समरसता जो है बना रहेगा। और इन उपायों के अनुशंसा सांसारिक जो है दरिद्रता को दूर करने के लिए भी की गई है। बौद्ध धर्म की यह उपदेश देता है कि जो दरिद्र व्यक्ति भिक्षुओं को भीख देगा वह अगले जन्म में धनवान होगा, ऐसा उपदेश दिया जाता है। तो ऐसे में सामंजस्य बनाने का आपको प्रयास किया जाता है। भिक्षुओं के आचरण के लिए बनाई गई नियम संहिता ईसा पूर्व छठी और पांचवी सदी वाले पूर्वोत्तर भारत में भौतिक स्थिति के प्रति हो रही प्रतिक्रिया की झलक देती है। इसमें भिक्षुओं के भोजन, परिधान और यौन संबंध पे अंकुश जो है लगाए गए हैं। भिक्षु जो है आपको सोना चांदी ग्रहण नहीं कर सकते थे, खरीद बिक्री नहीं कर सकते थे। ये नियम तो बुद्ध के मृत्यु के बाद भी आपको शिथिल कर दिया गया, परंतु आरंभिक नियम एक प्रकार के आदिम जो है साम्यवाद की ओर लौटने का संकेत देते हैं, जो आपको साम्यवाद हमें जो है व्यापार और उन्नत खेती न करने वाले जो है कबायली समाज को लक्षित होता है। भिक्षुओं के लिए बनाए गए ये आचार नियम पूर्वोत्तर भारत के ईसा पूर्व पांचवी सदी में विकसित मुद्रा में मुद्रा के प्रचलन, निजी संपत्ति और विलासपूर्ण जीवन के विरुद्ध आंशिक विद्रोह की झलक देते हैं। उन दिनों देखेंगे तो आपका मुद्रा और संपत्ति विलास की वस्तुएं मानी जाती थी, ठीक है। बौद्ध धर्म में ईसा पूर्व जो है पांचवी सदी के भौतिक जीवन में उत्खनन, सॉरी यहाँ पे देखेंगे ईसा पूर्व जो है पांचवी सदी में बौद्ध जीवन में उत्पन्न बुराइयों को दूर करने का प्रयत्न भी किया गया। साथ ही लोगों को सामाजिक और आर्थिक जीवन में हुए परिवर्तनों को अस्थायी बनाने की ओर भी कदम आपको बढ़ाया गया। ये सब जो है बौद्ध धर्म के द्वारा काम किया गया। संघ में कर्जदारों का प्रवेश वर्जित कर दिया गया। इससे स्पष्ट है कि महाजनों और धनवानों को लाभ हुआ, ठीक है, क्योंकि कर्जदार जो है अब संघ में शामिल होकर उनके शिकंजे से मुक्त नहीं हो सकते थे। इसी प्रकार देखेंगे तो संघ में दासों के प्रवेश निषेध का नियम बनाया गया, जो दासों के स्वामियों के लिए लाभकर हुआ। और इस प्रकार गौतम बुद्ध के उपदेश और नियमों को भौतिक जीवन में आए परिवर्तनों को पूरी ध्यान में रखा गया और सैद्धांतिक रूप से उन्हें दृढ़ बनाया गया। ये तो अगर देखें तो आपका बौद्ध भिक्षु संसार से विरक्त रहते और बार बार लोभी ब्राह्मणों की निंदा करते थे, फिर भी कई मामलों में ब्राह्मणों से उनका साम्य था। दोनों उत्पादन में प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लेते थे, पर समाज से मिली भीख या दान पे जीते थे, ठीक है। तो दोनों में समानता देखने को मिल रही है। उसके बाद देखेंगे, थोड़े देर रुकेंगे आप लोग, बीस सेकेंड।
ओके ठीक है, तो हम लोग देख रहे थे यहाँ पे आपका कि देख रहे थे कि ब्राह्मण और जो बौद्ध थे उनमें जो है साम्यता क्या था। तो हम लोग देख रहे थे कि दोनों क्या करते थे, उत्पादन में प्रत्यक्ष रूप से भाग तो नहीं लेते थे, लेकिन समाज में जो भी भीख या दान मिलता था दोनों उसी पे जीते थे। दोनों ही बताते थे कि परिवार का पालन करना, निजी संपत्ति की रक्षा करना और राजा का आदर करना क्या है, अच्छा है, ठीक है। और दोनों में देखें तो वर्गमूलक समाज व्यवस्था का समर्थन भी थे। भेद इतना ही था कि भिक्षु वर्ण को गुण और कर्म के अनुसार मानते थे और ब्राह्मण जन्म के अनुसार मानते थे, यही दोनों में अंतर था। तो जो बौद्ध भिक्षु थे उनका क्या मानना था कि वर्ण जो है ये गुण और कर्म के अनुसार होता है, यानी जो जैसा जिसका गुण है, जैसा कर्म है, उसी के अनुसार उसका वर्ण निर्धारित होता है। लेकिन ब्राह्मण क्या मानते थे कि ये जन्म के अनुसार होता है। चलिए आगे देखते हैं। निसंदेह देखें तो बौद्ध धर्म का लक्ष्य था कि मानव को मुक्ति और निर्वाण का मार्ग दिखाना, ठीक है। जो लोग जो है पुराने आपको कबायली समाज के विघटन और निजी संपत्ति के प्रचलन से उत्पन्न हुई आपको घोर जो है आपको सामाजिक असमानताओं को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, उन्हें तो बौद्ध धर्म के कुछ राहत मिली और किंतु ऐसा राहत तो भिक्षुओं के लिए संभव थी, गृहस्थ अनुयायियों के लिए तो छुटकारा का कोई उपाय यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। अतः उन्हें जो है मौजूदा स्थिति समझौते कर लेने के लिए उपदेश दिया गया। तो कहानी यही रही कि असमानता अगर देखें तो पहले से कम हुई, ठीक है, कुछ लोगों को राहत मिली, लेकिन कुछ लोग एज it is वैसे ही बने रहे। बौद्ध धर्म ने स्त्रियों और शूद्रों के लिए अपने द्वार खोलकर समाज पे गहरा प्रभाव जमाया। ब्राह्मण धर्म ने स्त्री और शूद्रों के लिए एक दर्जे में रखा था और उनके लिए वो न तो योग जो है आपको पवित्र संस्कार या विधान किया, न जो है वेद अध्ययन का वहाँ पे आपको उनका <clears throat> इजाज़त दिया गया था। लेकिन ऐसे में बौद्ध धर्म जो है आपको क्या दिखता है कि स्त्री और शूद्रों के लिए वो दीवार खोल के उन पे जो है गहरा छाप छोड़ने का काम करता है। बौद्ध धर्म ग्रहण करने पर उन्हें इस अधिकारहीनता से मुक्ति मिल गई थी। बौद्ध धर्म में अहिंसा और जीव मात्र के प्रति जो है दया की भावना आपको जगाकर देश में पशुधन की वृद्धि की, ठीक है। तो जो आप देख रहे थे कि पशु बलि जो इतना व्याप्त हो गया था उत्तर वैदिक काल में, आपको पता है पशु बलि होगा, पशु नहीं होंगे, कृषि नहीं होगा, कृषि नहीं होगा तो आपका सरप्लस नहीं बनेगा, अधिशेष नहीं होगा, अधिशेष नहीं होगा तो आपका समाज प्रोग्रेसिव नहीं होगा, जो समाज आगे नहीं बढ़ेगा। तो ऐसे में बौद्ध धर्म का जो है काफ़ी अच्छा योगदान रहा। प्राचीनतम बौद्ध धर्म जो है सुत जो है निपात में गाय को जो है भोजन रूप और सुख देने वाली कहा गया है और इस कारण उसकी जो है रक्षा करने का उपदेश दिया गया है। यह उपदेश जो है इन मौके पे आया जब आर्यतर लोग मांस के लिए और आर्य लोग धर्म के लिए पशुधन का सहार जो है करते जा रहे थे। तो ऐसे में जो है गायों का रक्षा का बात किया गया। ब्राह्मण धर्म में गाय की पूजनीयता और अहिंसा पे जोर जो है पड़ने का कारण स्पष्ट बौद्ध धर्म में उपदेशों का प्रभाव था। बाद में देखेंगे तो ब्राह्मण धर्म में देखेंगे तो गाय का गाय को पूजनीय बना दिया गया, ठीक है। और ऐसे में जो है ये प्रभाव किसका था, तो बौद्ध धर्म का ही प्रभाव था। बौद्ध धर्म ने आपको बौद्धिक और साहित्यिक जगत में भी चेतना जगाई। इसे लोगों को यह सुझाया कि किसी वस्तु को ये तो नहीं बल्कि भली भांति जो है गुण दोष का विवेचन करके ग्रहण करें। बहुत हद तक अंधविश्वास का स्थान तर्क ने ले लिया और इससे लोगों में आपको बुद्धिवाद पनपा और अपने नए धर्म के सिद्धांत का प्रतिपादन करने के लिए बौद्ध ने नए प्रकार का आपको साहित्य सर्जना की। और इस तरह से देखेंगे तो उन्होंने अपने लेखन से पाली को समृद्ध किया। आरंभिक पाली साहित्य तीन कोटियां में बटा सकता था। प्रथम कोटि में बुद्ध के वचन है और उनके उपदेश है, दूसरे में संघ के सदस्यों द्वारा पालनीय नियम बताया गया है, तीसरे में धर्म की दार्शनिक विवेचना की गई है। ईसा के प्रथम जो है तीन सदियों में पाली और संस्कृत को मिलाकर बौद्ध ने एक नई भाषा चलाई जिसे मिश्रित जो है हाइब्रिड संस्कृति कह सकते हैं, ठीक है। तो एक संस्कृत हो गया, एक पाली और उसका मिश्रित एक यहाँ पे भाषा चला। बौद्ध की साहित्यिक गतिविधियां मध्य युग में चलती रही। पूर्वी भारत में कुछ प्रख्यात अपभ्रंश कृतियां बौद्ध की देन है। बौद्ध विहार महान जो है विद्या केंद्र हो गए, जिन्हें आवासीय जो है विश्वविद्यालय की संज्ञा भी दी जाती है और इनमें बिहार का नालंदा और विक्रमशिला और गुजरात में जो है बल भी उल्लेखनीय है। प्राचीन काल में कला पे जो है बौद्ध धर्म का स्पष्ट प्रभाव था, तो कला में भी इनका काफ़ी योगदान रहा। भारत में जो है पूंजित जो है पहली मानव प्रतिमाएं शायद बुद्ध की ही थी। तो पहली जो है यहाँ पे मानव प्रतिमा किसकी बन रही है, बुद्ध की बन रही है, ध्यान देंगे। सर जो श्रद्धालु उपासकों ने बुद्ध के जीवन की अनेक घटनाओं को पत्थर से उकेरा और बिहार में गया में देखेंगे, मध्य प्रदेश के सांची, भरूच में चित्रफलक भी मिले हैं आपको। वे बौद्ध कला के ही क्या है, एक उत्कृष्ट नमूने हैं।
इससे नेक्स्ट देखें, ईसा की पहली सदी से गौतम बुद्ध ने फलक प्रतिमाएं जो है बनने लगी थी। और भारत के पश्चिमोत्तर सीमांत में देखेंगे तो यूनान भारत में मूर्तिकार ने नए नए ढंग से कला की जो है यहाँ पे सृष्टि के लिए सम्मिलित रूप से प्रयास भी किया था, और जिसका परिणाम हुआ गंधार कला, ठीक है। तो गंधार कला से ये नाम से विख्यात है। इस प्रदेश में बनी जो है प्रतिमाओं में देसी और विदेशी दोनों प्रभाव आपको देखने को मिलते हैं। भिक्षुओं के निवास के लिए चट्टान तराश कर कमरे बनाए गए, और इस प्रकार देखेंगे तो आपको गया में देखेंगे तो बराबर की पहाड़ियाँ आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, बराबर की पहाड़ियाँ। और पश्चिमी भारत में देखेंगे तो नासिक के आसपास पहाड़ियाँ जो है गुहा यहाँ पे आपको वास्तुशिल्प आरंभ हुआ। बौद्ध कला जो है दक्षिण में कृष्णा डेल्टा और उत्तर में मथुरा तक खुला फला। तो ऐसे में हम लोग बौद्ध के बारे में जो है पूरा कहानी आपको देख लिए, ठीक है। तो और मैं कुछ आपको तथ्य यहाँ पे बता देता हूँ जो आपसे एग्जाम में जनरली पूछा जाता है, ये सब भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ये प्री पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बौद्ध संगतियाँ जो है कहाँ कहाँ हुई, ठीक है। तो पहला संगति ध्यान से सुन लेंगे, ऐसे आप सभी को पता ही होगा जो लोग पहले से पढ़ रहे होंगे। राजगिरी में हुई थी पहला संगति, अजात शत्रु जो है राजा थे और अध्यक्षता जो है महाकश्यप के द्वारा की गई। और ये जो पहला संगति हुआ ये आपका मान के चले तो आपको पाँच सौ तिरसठ से जो है चार सौ तिरासी बीसी मान के चले, यहाँ पे चार सौ बयासी बीसी आप मान के चलें, ठीक है, चार सौ तिरासी या चार सौ बयासी बीसी मान के चलें, ठीक है। तो और दूसरा जो है पहला मैं आपको बता दिया क्या क्या याद रखेंगे, कहाँ हुआ था, राजगृह में, ठीक है, राजगृह में हुआ। किसके अध्यक्षता में, महाकश्यप के अध्यक्षता में, ठीक है। कौन थे राजा, आजाद जो है शत्रु, ये मान के चलिए आपको चार सौ तिरासी बीसी में हुआ, ठीक है। दूसरा जो है आपको ये तीन सौ तिरासी बीसी, लगभग जो है सौ साल जो है बाद होता है दूसरा। और ये जो है राजा होते हैं उस समय काला अशोक, जगह होता है आपका वैशाली, ठीक है, वैशाली होता है। राजा कौन होते हैं आपको, काला अशोक होते हैं। और अध्यक्षता जो है इसके साबक मीर करते हैं। बस आप ध्यान से सुन लेंगे आपको याद हो गया। बाकी हम एमसीक्यू कराएंगे ही तो वहाँ पे तो ये सारा फैक्ट हम डिस्कस करेंगे ही, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे तो तीसरा जो होता है आपका बौद्ध संगति, वो जो होता है आपको पाटलिपुत्र में होता है, पाटलिपुत्र में होता है, आज जिसको हम पटना के नाम से जानते हैं। और इस समय राजा होते हैं आपको अशोक, ठीक है। अध्यक्षता जो है आपको श्रीलंका के होते हैं आपके मोगलीपुत्र जो है तीस होते हैं, ये इसकी अध्यक्षता करते हैं। लास्ट देखेंगे चौथा यदि बात करेंगे तो कनिष्क होते हैं आपके, कनिष्क राजा होते हैं, कश्मीर में होता है, अध्यक्षता जो है वासुमित्र करते हैं। ये सब बात ध्यान रखेंगे। बाकी जो है बौद्ध धर्म दो भागों में बटा था, हीनयान और महायान, ठीक है। हीनयान के बारे में बताए थे आपको, ठीक है। अभी सुन ले कि हीनयान महायान भी आगे चल के बहुत सारे जो है उप संप्रदाय में बट गया था। जैसे हीनयान में देखेंगे आप तो नाम सुन लेंगे, एक वैभाषिक था और एक आपका सैत्रांतिक था, ठीक है। वैभाषिक के जो संस्थापक थे वो आपको वस्तुबंध थे और सैत्रांतिक के जो थे वो आपको कुमार लात थे।
महायान में देखेंगे तो विज्ञानवाद और योगाचार इसमें आया था, शून्यवाद आया था, ठीक है। तो एक विज्ञानवाद जो महायान में आया था, विज्ञानवाद का तो मैत्रेयनाथ थे, ठीक है। विज्ञानवाद का कौन थे? मैत्रेयनाथ। जबकि शून्यवाद में देखेंगे तो नागार्जुन या नागसेन आप बोल सकते हैं। साहित्य की अगर बात करेंगे बौद्ध साहित्य का, तो उपदेश जो है इनका पाली या प्राकृत में दिया गया था, जो जन सामान्य का भाषा था, ठीक है। आगे चल के जो है आपको संस्कृत में भी दिया गया और वो डिक्लाइन में काफ़ी अहम भूमिका निभाया, ठीक है। संस्कृत में देखेंगे तो आपको जो है सथर्म जो है पुंडरीक ग्रंथ आपको मिलेगा, तथागत जो है आपको गुहगक मिलेगा, एक ललिता विस्तार भी मिलेगा। आप देखेंगे वो बुद्ध की जीवनी के बारे में है आपको ललित विस्तार में, ठीक है। बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया के नाम से भी हम लोग जानते हैं। ये सब बात आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। और बौद्ध धर्म के जो है अनुयायी कौन कौन थे, शासक जो है संरक्षण कौन थे, ये थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। एक्चुअली जब बौद्ध धर्म का जो है बुद्ध का जो है यहाँ पे कुशीनगर में उनका जब वो प्राण त्याग देते हैं तो उसके बाद जो है बौद्ध शव के लिए जो है काफ़ी लोग वहाँ पे पहुँच जाते हैं कि नहीं बौद्ध को तो हम मानने वाले हैं। ऐसे में आप सभी को पता है कि बुद्ध के मरने के बाद जो है उनका जो शव है आपको आठ भागों में, शव को आठ भागों में नहीं बांटा गया, जो भी मान लीजिए बुद्ध को जो है जला दिया गया और राख को जो है आठ भागों में बांट दिया गया। और ऐसे जो है यहाँ पे अजात शत्रु पहुँचते हैं, ठीक है, और वो बोलते हैं कि मेरा अधिकार है, बुद्ध पे जो है मेरा अधिकार है। वजह क्या बताते हैं कि चूंकि हम क्षत्रिय होने के नाते जो है मेरा अधिकार है, ठीक है। ऐसे कर, करके बहुत सारे लोग वहाँ पे आपको पहुँचते हैं। और ऐसे जो है ये बुद्ध के शव को जो है आठ भागों में यहाँ पे बांट के, और आप बाद में देखेंगे कि बुद्ध के मरने के चौबीस साल बाद तक भी अजात शत्रु आप सभी को पता होगा कि वो जीवित रहते हैं, ठीक है। बुद्ध के जो है समान आयु के जो है कौन कौन व्यक्ति हैं थोड़ा उनका नाम याद रखेंगे, जैसे कौशल नरेश थे प्रसेनजीत, ठीक है, उदयन थे उनके अनुयायी थे, अशोक तो थे ही, आप सभी को पता ही है, ठीक है, अशोक भी संरक्षक थे बुद्ध धर्म के। गुप्तों में देखेंगे तो समुद्रगुप्त के दरबार में देखेंगे, ठीक है। आगे जो है मीनांडर वगैरह के बारे में आप सुने ही होंगे। बाकी बंगाल के जो है पाल शासक जो देवपाल थे वो भी जो है आपको बौद्ध धर्म के संरक्षक में उनको ही माना जाता है। ये सब जो है नाम आप ध्यान रखेंगे। कला के क्षेत्र में अभी हम लोग थोड़ी देर पहले बात किए कि गंधार कला का उदय हुआ, इसमें गंधार कला में मूर्ति बनना जो है सबसे पहले यहाँ पे शुरू होता है। अच्छा, गंधार कला का जो है विशेषता क्या है? गंधार कला में देखेंगे तो बाल जो है आपका घुंघराले दिखाया जाएगा, कान लंबा दिखाया जाएगा, शरीर पे जो है ट्रांसपेरेंट वस्त्र होगा, पैर में जो है जूता वगैरह दिखाया जाता है। तो इस तरह का जो है उस समय मूर्ति वगैरह बनना आपका शुरू हो गया, ठीक है। आगे जो है अशोक भी जो है बहुत सारा गुहा बिरमा, बिहार का निर्माण कराते हैं, ठीक है। तो ये सब आप बात ध्यान रखेंगे।
ये सब बौद्ध से रिलेटेड बातें थी, ठीक है। इतना तथ्य ध्यान रखेंगे, बाकी एमसीक्यू करेंगे तो हम कवर करा देंगे। ये सब प्रश्न रहा तो सारा प्रश्न आप लोग लिख लेंगे अब, ठीक है। जैसे बौद्ध धर्म का यहाँ पे आपका मुख्य उपदेश का वर्णन करना है, भारतीय समाज पे इसका क्या प्रभाव पड़ा, जैन धर्म, जैन और बौद्ध धर्म का उद्भव का क्या कारण रहा था, उद्भव का सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि बताना है आपको, बौद्ध धर्म के प्रसार के क्या कारण थे आपको बताइए बताना है। बौद्ध धर्म का तो ना तो पतन हो गया, बौद्ध धर्म का आपको पता है कि भारत में पतन हो गया, ठीक है, लेकिन जैन धर्म का कुछ भागों में रह गया, इसका आपको कारण बताना है, हम लोग बिल्कुल डिटेल में पढ़े हैं, ठीक है। मगध में ही नए नए धर्मों का जो है धार्मिक आंदोलन का केंद्र क्यों बना, ठीक है, ये आपको बताना है, उत्तर आपको पता है, ठीक है। बौद्ध धर्म का पतन होने के बाद भारत में इस धर्म का प्रभाव कैसे और किन किन पहलुओं में जमा रहा, ठीक है, ये सब बताना है आपको। बौद्ध और जैन धर्म में धार्मिक सुधार का आंदोलन, यानी कहने का मतलब यह है, पिछला क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया, बौद्ध धर्म तो भारत से लुप्त हो गया, लेकिन इसका प्रभाव आज भी देखने को मिल रहा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए जो भी इसकी जो अच्छाइयाँ थी वो ब्राह्मण धर्म के द्वारा अपना लिया गया और आज भी हम उसको आप अपनाते हैं, मानते हैं। बौद्ध और जैन संप्रदाय में धार्मिक सुधारण जो है, धार्मिक सुधार आंदोलन इसको क्यों बोलते हैं, ये आप लिख ही लेंगे। साहित्य और कला के बारे में आप बता ही पाएंगे, ठीक है। तो ये सब जो है आप बता पाएंगे। बाकी एक हम मानचित्र आपको बना ही दिए हैं, इंडिकेट कर दिए हैं कि बुद्ध के जीवन से संबंधित, बाकी महावीर वगैरह के बारे में हम बताए हैं, वहाँ पे मैप वगैरह में आप इंडिकेट कर सकते हैं। तो आप लोग जो है उत्तर लिख के और नंबर पर सबमिट करेंगे, ठीक है। अगले हम लोग चैप्टर में फिर मिलते हैं। लेक्चर को अधिक से अधिक आप लोग शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।